हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग अपने जीवन में काफी कुछ अच्छा कर रहे होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। तो फ्रेंड्स फाइनली यहाँ पे सीजन है RTX 40 सीरीज के जो भी लैपटॉप्स आएँगे उनके लॉन्च होने का धीरे धीरे। And I am surprise to see that Gigabyte की जो टाइमलाइन है दोस्तों इनके लैपटॉप लॉन्च में इंडिया में काफी ज्यादा सही बैठती है। नाउ ऐसा नहीं है फ्रेंड्स कि गीगाबाइट के लैपटॉप जो है इंडिया में नए हैं, पिछले एक साल से जो है इनकी रेगुलरली लॉन्च हो रही है, लेकिन पिछले साल जो है दोस्तों इन्होंने इनके लैपटॉप की लॉन्चिंग थोड़ी देर से की हुई थी and the price seems to be little bit overpriced, but the thing is not same here at all. This is 2023 और यहाँ पे जो आप लोगों को गीगाबाइट के लैपटॉप्स की प्राइसिंग देखने को मिलती है काफी ज्यादा सेंसिबल है in most of the cases, और डेफिनेटली क्योंकि यहाँ पे सीजन चल रहा है तो लॉन्च टाइम बिल्कुल यहाँ पे एक्यूरेट बैठता है। नाउ इन्होंने जो है फ्रेंड्स यहाँ पे लगभग छह कॉन्फ़िगरेशंस लॉन्च की हुई है, लेकिन यहाँ पे मैं ओनली जो है सेंसिबल मॉडल्स जो कि प्राइस वाइज सेंस बनाते हैं और परफॉर्मेंस वाइज सेंस बनाते हैं वही मॉडल्स जो है मैं यहाँ पे कवर करने वाला हूं। तो सबसे पहला मॉडल यहाँ पे दोस्तों निकल कर आ जाता है गीगाबाइट की तरफ से G5 2023 मॉडल। Now G5 में भी आप लोगों को जो है फ्रेंड्स दो मॉडल देखने को मिल जाएंगे, G5KF and G5MF, जहां पे रिस्पेक्टिवली आप लोगों को RTX 4060 और RTX 4050 जो है देखने को यहाँ पर मिल जाता है। आइए देखते हैं एक एक करके चीजें जो कि आप लोगों के लिए जानना काफी ज्यादा जरूरी है। And this is the cheapest RTX 4060 laptop which you can get in the market right now. ठीक है, डेफिनेटली Asus की टफ सीरीज जो है इसको टक्कर देगी, लेकिन दोस्तों यहाँ पे कुछ ना कुछ कॉस्ट कटिंग की हुई है जो कि आप लोगों के लिए जानना काफी ज्यादा जरूरी है। तो ब्रीफ में जो है उसको भी मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को, लाइक कीजिए इस वीडियो को और बहुत सारे लोगों के साथ में डेफिनेटली शेयर कीजिए, बिकॉज यहाँ पे आप लोगों को काफी ज्यादा वैल्यू देखने को मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम लोग दोस्तों यहाँ पे लैपटॉप पे नजर मार लेते हैं। इस बार इन लोगों ने 22% जो है यहाँ पे बेजल्स को रिड्यूस किया हुआ है, तो स्क्रीन साइज भले ही आप लोगों को दोस्तों सेम देखने को मिल रहा हो, लेकिन ओवरऑल जो फॉर्म फैक्टर है वो आप लोगों का जो है 22% यहाँ पे रिड्यूस हो जाता है। डिजाइन की बात करें तो सारे ए टू जेड फीचर्स आप लोगों को जो कि इस प्राइस पॉइंट पे देखने को मिलने चाहिए वो सारे मिलते हैं। फॉर एग्जांपल बैकलिट कीबोर्ड जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। 144 हर्ट्ज की जो है आप लोगों को सुपर फास्ट रिफ्रेश रेट यहाँ पे देखने को मिल जाती है स्क्रीन में। साथ ही में अगर यहाँ पे आप लोग हीट पाइप्स की बात करें तो 4 हीट पाइप्स, 4 एग्जॉस्ट वेंट देखने को मिलते हैं और ब्लेड फैंस जो हैं यहाँ पे आप लोगों को 59 देखने को मिलते हैं। It's the first time I am seeing एक। एनीवे गाइस, अगर आपको मेरे इस वीडियो से थोड़ी बहुत भी वैल्यू मिलती है then do consider subscribing to my channel and liking this video and sharing this video with your friends. Mentioning कि भाई ब्लेड फैंस में जो है फैंस में ब्लेड कितने हैं, ठीक है, तो कंपनी यूजुअली ऐसा मेंशन नहीं करती है। Usually what they brag about is कि फैन के हमने डिजाइन बदल दिए हैं, मोर एरोडायनामिक हो गए हैं, ज्यादा एयर इनफ्लो लेंगे, ये सब हर कंपनी हर साल करती है। But mentioning the number of blades in a fan, I think it's really take some guts.
उसके बाद बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे इसके बेजल्स की। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया बेजल्स जो है इसके मुझे काफी ज्यादा नैरो लगे एंड 2023 में मुझे लगता है कि इतने नैरो बेजल्स जो है कोई भी लैपटॉप के बिल्कुल होने चाहिए, अ, क्योंकि मेरा खुद का एक्सपीरियंस रहा है दोस्तों। I use L G Gram 2021, अ, जो कि उसके टाइम से काफी ज्यादा अहेड था उसका डिजाइन, और इतने ही जो है आप लोगों को वहां पे नैरो बेजल देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट बॉटम बेजल भी जो है काफी ज्यादा वहां पे नैरो देखने को मिल जाती है, तो एक इमर्सिव एक्सपीरियंस रहता है। और once you get to use this type of experience, ठीक है, आप जब इसके आदत हो जाती है ना ऐसे बेजल्स यूज करने की, तो आपको बाकी दूसरे लैपटॉप फिर फीके ही यहाँ पे जो है देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे अगर मैं बात करूं दोस्तों तो आप लोगों को वाईफाई सिक्स गीगाबाइट प्लस का जो है सपोर्ट देखने को मिलता है, लेकिन उसके लिए आपका जो वाईफाई और इंटरनेट कनेक्शन है उस लेवल का यहाँ पे होना चाहिए। Now D T S X Ultra, यहाँ पे इस चीज के बारे में मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि मेरे लैपटॉप में भी जो है यूजुअली ये जिस लैपटॉप में होता है ना फ्रेंड्स, वहां पे क्या होता है कभी कभार हो सकता है कि आपको आपके वीडियो का या फिर गेम का किसी चीज का भी साउंड जो है आप लोगों को कम लग सकता है, लेकिन यहाँ पे आप लोग D T S X app open कीजिए, वहां पे कस्टम ऑडियो करके एक ऑप्शन आता है, उसमें जाके आप अगर थोड़ी बहुत ट्वीक करते हैं ना तो काफी ज्यादा फर्क जो है आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो बाय डिफॉल्ट जो है ये वाली ऐप पकड़ लेती है, म्यूजिक हो गया, गेम हो गया, डिपेंडिंग अपॉन your content. लेकिन आप कस्टम पे जाके अगर खुद से चीजों को ट्यून करेंगे, कुछ नहीं लगता, दो तीन मिनट लगते हैं ट्यून करने के लिए, ज्यादा कोई ऐसा रॉकेट साइंस का काम नहीं है, तो आपको जो है यहाँ पे काफी ज्यादा हेल्प होने वाली है। कीबोर्ड की बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे दोस्तों बैकलिट कीबोर्ड है, port situation which is very very interesting here. आप लोगों को यहाँ पे दो टाइप से पोर्ट देखने को मिलते हैं और यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे दोस्तों कि, अ, लैपटॉप के पीछे में भी जो है पोर्ट सिचुएशन आप लोगों को देखने को मिलती है, which I think is, uh, gonna be lot more common in 2023। Usually पीछे वाली साइड जो है कंपनी छोड़ देती थी, लेकिन अब जो है आप लोग देखेंगे कि बेसिक सी जो एसर वाली सीरीज है गेमिंग लैपटॉप की, वहां पे भी आप लोगों को पीछे के, अ, साइड में जो है पोर्ट्स देखने को मिलते हैं। So it really helps, uh, helps the consumer कि वो जो है अपना डेस्कटॉप सेटअप जो है यहाँ पे क्लीन रखे। और बहुत सारी चीजें जो है दोस्तों, जैसे कि लैपटॉप की चार्जिंग वायर, वो आपको डिस्टर्ब नहीं करेगी अगर आप उसे पीछे प्लग यहाँ पे करते हैं तो। Now let's jump to those specifications where they have cut the corner, because इस लैपटॉप की प्राइसिंग आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलती है एक लाख आठ हजार, that's the launching price, ठीक है। अगर ये जब, uh, सेल को आएगा, जो कि मई अर्ली यानी फर्स्ट मई को जो है आपका चालू हो जाएगा अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे, एज ऑफ now ये कहीं नहीं है। इनफैक्ट उनके लॉन्च इवेंट में भी जो है उन लोगों ने मेंशन किया हुआ है कि अर्ली मई में जो है ये वाला लैपटॉप आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो कोई और भी अपडेट्स आएंगे तो मैं आप लोगों को डेफिनेटली यहाँ पे अपडेट दे दूंगा। तो चलिए बात करते हैं वैसे कॉर्नर के बारे में जहां पे इन लोगों ने जो है पैसा बचाया हुआ है, because, uh, to be honest guys, इस लैपटॉप की थोड़ी जो अपग्रेडेड सीरीज है वहां पे भी rtx 4060 है, लेकिन उस लैपटॉप की प्राइस एक लाख सत्तर हजार रुपए और इस लैपटॉप की प्राइस एक लाख यहाँ पे आप लोगों को सात या फिर आठ हजार मान के चलिए वो देखने को जो है यहाँ पे मिलती है। तो ऐसा क्यों है? तो सबसे पहली बात यहाँ पे आती है पुराना प्रोसेसर, ठीक है। तो इंटेल का थर्टीन जनरेशन का प्रोसेसर इन लोगों ने यूज नहीं किया हुआ है दोस्तों। यहाँ पे इन लोगों ने जो है इंटेल का यूज किया हुआ है पुराना वाला ट्वेल्व जनरेशन का प्रोसेसर, और डेफिनेटली यहाँ पे जो प्रोसेसर है that is not a i seven, it's a i five processor, definitely a good processor. और उस हिसाब से जो लैपटॉप के ग्राफिक कार्ड है दोस्तों उसकी टीजीपी को भी जो है यहाँ पे घटाया हुआ है। फॉर एग्जांपल rtx 4060 जो आपके महंगे rtx 4060 वाले लैपटॉप है वहां पे आप लोगों को टीजीपी 140 वॉट देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पे जो है आप लोगों को 75 वॉट जो है टीजीपी देखने को यहाँ पर मिलती है। तो प्रोसेसर भी आपका आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन वाला है, not a slouch processor, still I will say, uh, it's a middle level ground, not a high not a low, it's somewhere in the middle. तो उस हिसाब से आपका ग्राफिक कार्ड भी है जहां पे आप लोगों को 75 वॉट जो है टीजीपी देखने को मिलती है। फिर बात आ जाती है दोस्तों स्क्रीन की। So obviously they have, uh, tried to hide the stat of the screen, just mentioning 144 hertz display. Display. I was not expecting this thing from Gigabyte, at least sRGB तो, uh, लिखना बिल्कुल उनको चाहिए था, लेकिन कैसे लिखते हैं वो लिखने लायक नहीं होगा, because this screen is having 63% of the sRGB। मैंने इंटरनेशनल मॉडल चेक किया दोस्तों, वहां पे जो है यही चीज निकल कर आ रही है, ठीक है। फिर बैटरी आ जाती है 54 वॉट की जो है इनकी ट्रेडिशनल, I don't know कितने सालों से ये लोग यूज कर रहे हैं, वही बैटरी पैक जो है ये लोग यहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो ये तीन चार जगह है दोस्तों जहां पे इन लोगों ने कॉस्ट को कट किया हुआ है। एक और जगह आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जहां पे नए नए लैपटॉप जो है महंगे वाले आप लोग देखेंगे कि DDR5 RAM के साथ में आपको देखने को मिल रहे हैं। Still they are using the DDR four RAM and साथ में आप लोगों को जो है यहाँ पे एसएसडी जो मिलती है वो काफी ज्यादा फास्ट है। सो जस्ट डोंट वरी, आपको जो है यहाँ पे सारी चीजें वेल बैलेंस देखने को मिलती हैं। आपका क्या मानना है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में।